Hello guys, I welcome you all on The Catalyst and today we will discuss twelfth August current affairs. तो सबसे पहले Current Affairs पर आने से पहले हम लोग बात करेंगे, today is a very important day and that is International Youth Day, या आप कह सकते हैं वर्ल्ड यूथ डे। हम लोग बारह अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं और भारत में हम लोग युवा दिवस बारह जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं। तो बारह जनवरी को क्यों करते हैं इंडिया में? Because of our prominent personality Swami Vivekananda, उनका जन्म दिवस जो है वो बारह जनवरी को है। इंटरनेशनल यूथ डे हम लोग क्यों सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की जो मिनिस्ट्रियल ऑफ यूथ है, जिसका एक मीटिंग हुआ था लिस्बन में, Lisbon is the capital of Portugal, तो यहां पर जो मीटिंग हुआ था उसके बाद नाइनटीन नाइंटी नाइन से हम लोग रेगुलरली इंटरनेशनल यूथ डे मनाते हैं बारह अगस्त को। और इस बार जो बारह अगस्त जो कि दो हज़ार इक्कीस का इंटरनेशनल यूथ डे का थीम क्या है? Transforming food system, youth innovation for human and planetary health. हम जो युवा हैं वो ही बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं और सुनिश्चित कर सकते हैं, और इसीलिए transforming of food system, youth innovation for human and planetary health, साथ ही साथ प्लानिटरी हेल्थ की बात करें तो एनवायरमेंटल हेल्थ की बात कर रहे हैं, तो ये सब संभव होगा युवाओं की मदद से। भारत भी बहुत बड़ी युवा आबादी वाला देश है, तो हमें बहुत ज़्यादा स्किल्ड और साथ ही साथ में environment, we should be a leader, है ना, हम लोग इस दिशा में एक लीडर के तौर पे काम करना चाहिए और we should move in a new dimension जिसमें हम लोग प्लानिटरी हेल्थ को फोकस करें। तो यहां पर सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे parliament passes bill on O B C list. तो आपको याद आ रहा होगा ओबीसी की लिस्ट पर जो संविधान संशोधन किया गया था दो हज़ार अठारह में, एक सौ दोवां संविधान संशोधन, उसमें कुछ परिवर्तन किए गए और वो परिवर्तन क्या है कि उस संविधान संशोधन में राज्यों को ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास जो लिस्ट है, या यूं कह लीजिए इनका इन जनरल हम लोग कहते हैं socially economically backward, socially and economically backward classes, इनकी लिस्टिंग करने का पावर किसके पास नहीं था? राज्यों के पास नहीं था। केंद्र तो अपनी एक लिस्ट तैयार कर सकती थी। फिर जब सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र ने मराठी लोगों को अदर बैकवर्ड क्लास कंसीडर करके और उनके लिए कुछ करना चाहा तो उसके लिए रिट पिटीशन लग गई और संविधान के अनुसार चूंकि Marathas are not in the list of state, O B C की कोई लिस्ट में नहीं है, तो वो कैसे कर सकते हैं। और इसीलिए कुछ एमपीज, अलग अलग एमपीज, रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज के, बीजेपी के एमपीज, इन्होंने बोला कि हाँ भाई there should be an amendment और राज्यों को भी ये ताकत मिलनी चाहिए। Is it clear? तो ये पूरा जो है, और सबसे खास बात, recently we have discussed one twenty seventh constitutional amendment bill जो लाया गया है और ये पारित हो गया है, लोकसभा में हो गया, राज्यसभा में हो गया। Now it need only the consent of president, तो प्रेसिडेंट की ही कंसेंट की आवश्यकता है। यूनानिमसली मतलब सर्वसहमति के साथ में बिल पारित हो गया। वैसे भी कोई भी पार्टी क्यों ओबीसी को नाराज करना चाहेगी? तो देखिए पेगासस जैसा जो <clears throat> मानसून सत्र को खराब करने वाला एक पेगासस जो कांड चल रहा है, काफी हद तक सही भी है वो लोग जो कर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल भी पार्लियामेंट नहीं चल रही है, उसके बावजूद ये बिल पास हो गया। तो आप देख लीजिए कि जहां पर सभी पॉलिटिकल पार्टीज को ये लगता है कि नहीं ये बिल तो पारित करना चाहिए, तो वो वहां कंसेंसस दिखाते हैं, अपनी सर्वसहमति दिखाते हैं। तो ये पूरा जो सिनेरियो है एकदम क्लियर हो गया होगा आपको। So parliament passed constitutional amendment aimed at restoring the rights of states. राज्यों के जो अधिकार है उनको फिर से रिस्टोर किया गया है, यूनियन टेरिटरीज के अधिकार को, और <clears throat> राज्य और यूटीज अपने स्वयं के social economic socially and economical backward classes की एक पूरी एनलिस्टिंग बना सकते हैं, जिन्हें कॉमनली यही जो एस ई बी सी को ही कहा जाता है, other backward classes. In May, while scrapping the separate quotas of Maratha community in Maharashtra, मई में जो स्क्रैप कर दिया गया था, the Supreme Court had ruled that, Supreme Court में पिटीशन लगी थी दो हज़ार अठारह के अमेंडमेंट के अनुसार, चूंकि उनकी कोई लिस्ट नहीं बना सकता, central government could notify, central government ही नोटिफाई कर सकती है एस ई बी सी को। जो नियम है, देखिए जुडिशरी नियम कायदों के हिसाब से चलती है, तो यहां पर फिर एक प्रेशर आया और गवर्नमेंट ने इसमें संशोधन किया। Is it clear? तो एक सौ दोवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो था उसके तहत आपको याद आ रहा होगा थ्री थर्टी एट बी, जिसमें कमीशन फॉर बैकवर्ड क्लासेस बना, थ्री फोर्टी टू ए और थ्री फोर्टी टू के बाद थ्री फोर्टी टू ए इसमें ऐड किया गया, was relating to giving constitutional status, संवैधानिक दर्जा मिल गया National Commission for Backward Classes and interpretation of constitutional amendment effectively struck a blow to the authority of state government. इसने क्या किया, राज्यों के पास भी ताकत होनी चाहिए थी, उसको पूरा स्ट्रक डाउन कर दिया था, वापस से रिस्टोर कर दिया है। Is it clear? So in identifying backward classes provide them with reservation benefit, ताकि रिजर्वेशन बेनिफिट राज्य अपने लेवल पर जो किसी को मदद करना चाहें वो कर सकते हैं। So the bill provide that president may notify the list of socially and educationally backward classes only for the purpose of central government. Bill provide करता है राष्ट्रपति नोटिफाई कर सकते हैं, ठीक है, एस ई बी सीज को। This central list will prepared and maintained by central government. यह बिल ये भी इनेबल करता है कि state and union territories to prepare their own list. तो स्टेट अपनी भी बना सकते हैं, पहले केवल और केवल सेंट्रल गवर्नमेंट की जो लिस्ट थी उसके बिहाफ पे सेंट्रल गवर्नमेंट काम करती थी। So socially and educationally backward के क्लासेस के लिए अब जो है ये राज्यों को भी ताकत मिल गई है। This list must made by law and may differ from central list. तो ये जो लिस्ट होगी, जो सेंट्रल ओबीसी की लिस्ट है, हो सकता है महाराष्ट्र में, गुजरात में, राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में लिस्ट अलग हो, साउथ तमिलनाडु वगैरह में। तो इसकी मदद से क्या होगा, चूंकि देखिए सेंट्रल लिस्ट के अंदर सभी को कवर नहीं किया जा सकता, अलग अलग राज्यों में अलग अलग socially and economical backward classes है, ओबीसीज हैं, तो उनके लगभग छह सौ इकहत्तर सात सौ छह सौ इकहत्तर कास्ट जो है कंट्री में would get benefit it and restore the states right to make their own O B C list. तो वो अब लगभग छह सौ इकहत्तर जो कास्ट हैं डिफरेंट, उन सभी को इसमें मदद मिलने वाली है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल एक सौ सत्ताईस ये आपको याद रखना है। और यहाँ पर ये कॉन्स्टिट्यूशनल जो संवैधानिक दर्जा है तीन सौ अड़तीस बी और साथ ही साथ में तीन सौ बयालीस ए और ऐड किया गया है, ठीक है, ये बात याद रखनी। चलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट हाई प्रोफाइल एक एंटी ट्रस्ट ट्रायल चल रहा है बिग टेकीज पर, और ये बिग फोर कंपनीज का आपने जरूर नाम सुना होगा। बिग फोर कौन है ये big four? Facebook, Google, Amazon and Apple. Amazon and Apple, these four organisation. ये अमेरिका की इतनी बड़ी टू बिग टू फॉल, ये इतनी बड़ी हो गई है कि ये कभी गिर नहीं सकती हैं, और अच्छी बात है ना गिरे, लेकिन ये क्या करती हैं ऑर्गेनाइजेशन, जैसे फेसबुक का एग्जांपल ले लीजिए। फेसबुक ने अपने जो सबसे प्रबल कॉम्पिटिटर्स थे व्हाट्सएप को परचेज कर लिया, इंस्टाग्राम को परचेज कर लिया, अमेरिका में ये सारा एक्विजिशन हो गया। यूरोपियन यूनियन इसको आज भी अलग अलग एंटिटी के रूप में मानती है, क्योंकि ये अपने आप में एंटी ट्रस्ट में आता है। क्यों? क्योंकि कंपटीशन खत्म कर रहा है। फेसबुक ने उन्हें अपना अपने अंदर मिला लिया जो कभी उससे कंपटीशन करते, मोनोपोली हो जाएगी, और मोनोपोलाइज्ड इकोनॉमी, बहुत ही मोनोपोलाइज्ड कोई भी टेक कंपनीज है वो बहुत बड़ी दिक्कत है।
तो इसीलिए क्या है, यहां पर आवश्यकता थी कि एंटी ट्रस्ट ट्रायल चले इनके अगेंस्ट, और जो बाइडन इस दिशा में काम भी कर रहे हैं। और मैंने आपको एक बहुत ही चर्चित शख्सियत लीना खान के बारे में भी बताया था, याद आ रहा है आपको, thirty two year old Lina Khan, जो कि बहुत ही एक्सेसिवली और we can say enthusiastically anti trust trial के लिए काम कर रही है। ठीक है, तो ये बिग टेकीज कंपनीज हैं। तो यूएस गवर्नमेंट, एक तो यूएस गवर्नमेंट, और आपको पता है कि वहां पे डिस्ट्रक्टेबल स्टेट्स हैं, तो अड़तालीस स्टेट्स एंड टेरिटरीज ने फेसबुक ने जो इलीगल कंपटीशन को क्रश करने के लिए इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप का जो एक्विजिशन अधिग्रहण कर लिया है, ये कंपटीशन को खत्म कर रहा है। What are the charges, और यहां पर एंटी ट्रस्ट लॉ होता क्या है भाई, सबसे पहले ये पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा चर्चा में इंटरनेशनली। यूरोपियन यूनियन तो आज भी इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक को सेपरेटली देखती है, भारत के अंदर ऐसा नहीं है। वहां पर जो data protection bill, internet laws बहुत स्ट्रिक्ट हैं यूरोपियन यूनियन, राइट। अमेरिका में इसका अधिग्रहण हो गया है, लेकिन यूरोप में इसे ये लोग मानते ही नहीं है इस चीज को, ठीक है, इस एक्विजिशन को। Anti trust law are regulation that monitor the distribution of economic power in business, making sure that healthy competition is allowed to flourish and economy can grow. तो यहां पर जो छोटी छोटी कंपनीज हैं जो हो सकता है स्टार्टअप के रूप में बहुत तेजी से उभर कर सामने आए, उनको पहले से परचेज कर लेना, या फिर परचेज नहीं करना तो उस कंपनी के जो अदर वेंडर्स होते जो इसको सपोर्ट करेंगे उनकी जड़ों को ही काट देना, मतलब उनसे कांटेक्ट करने को मना कर देना। मान लीजिए फेसबुक ऐसा कर रहा है, तो ये सब जो चीजें हैं वो है एंटी ट्रस्ट, ठीक है। तो यहां पर कंपटीशन को बढ़ाना बहुत जरूरी है और मोनोपोली ना हो जाए। What are the charges? The basic charges is that the Facebook in fear of competition, Facebook को डर था कि कंपटीशन होगा, plays by the anti competitive strategy playbook, तो उसने इस प्रकार से anti competitive strategy apply apply की। It either buys potential competitor, या तो ये पोटेंशियल कॉम्पिटिटर को खरीद लेते हैं, या फिर cut off from the accessing its large platform, या फिर क्या करते हैं, इनका जो एक लार्ज प्लेटफॉर्म है, मतलब फेसबुक के ऊपर आप इंस्टाग्राम की कोई चीज शेयर नहीं कर सकते। मुझे पता है आप बोलेंगे सर क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं, मैं बोल रहा हूं बिल्कुल कर सकते हैं। आज की तारीख में आप बिल्कुल कर सकते हैं। इंस्टाग्राम तो इवन सीधा ऑप्शन देता है, फेसबुक सीधा ऑप्शन देता है कि क्या आप इसे इंस्टाग्राम पर भी शेयर करना चाहते हैं। लेकिन यदि इंस्टाग्राम के ओनर ने मना कर दिया होता कि हम फेसबुक के अंदर मर्ज नहीं होंगे, उस केस में फेसबुक जो है क्रॉस प्लेटफॉर्म जो ये शेयरिंग होता है उसको बैन कर देते हैं। और ये क्या है? Anti competitiveness. तो ये जो जुकर्सबर्ग के ऊपर आरोप लगे, इसी प्रकार से एंटी ट्रस्ट लॉ जो है अमेजॉन के ऊपर चल रहे हैं, एप्पल के ऊपर चल रहे हैं, है ना, और गूगल पर चल रहे हैं। तो ये है बिग फोर कंपनीज। तो Europe and U S especially have moved against these technological companies, not just on antitrust charges but also case involving violation of privacy. Privacy का भी हनन कर रही है ये। तो ये जो बिग टेकीज कंपनी है ये आपको जरूर याद रखनी है। यहाँ पर सभी के WhatsApp, Facebook, Yahoo, Pinterest, YouTube जो गूगल का हिस्सा है, टेलीग्राम, राइट, है ना, तो ये सभी आपको याद रखने हैं। यू एस में ये एंटी ट्रस्ट किन किन कंपनीज पर चल रहा है, बिग फोर कंपनीज कौन कौन सी हैं जरूर याद रखना। Google, Facebook, Amazon, Apple, Microsoft इनमें नहीं है, देख लीजिए। And sought to know if they had become too big to fail and if they were stifling the competition and other smaller companies. तो ये ठीक नहीं होगा क्योंकि फिर लॉबिंग बहुत अच्छी खासी होने लगती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं। कई बार बैंक्स के लिए भी ये बात बोली जाती है, इकोनॉमी में बैंक्स के लिए क्या बोला जाता है भाई कि टू बिग टू फेल। कई बार ऐसे जैसे एस बी आई बैंक है भारत के लिए, टू बिग टू फेल का टैग इसको भी है, टू बिग टू फेल। क्यों? इतना अधिक बड़ा है कि ये फेल नहीं होना चाहिए, अदरवाइज इकोनॉमी क्रैश कर जाएगी पूरे भारत की। तो इसीलिए क्या होगा, इतने लार्ज स्केल पर कभी भी कोई टेक्नोलॉजिकल क्रैश आया तो बहुत बड़ा मार्केट डूम देखने को मिलेगा। और इसीलिए क्या है, ये सभी कंपनीज अभी लेंस में है। तो यहां पर एंटी ट्रस्ट ट्रायल अभी चल रहे हैं। और भारत में, इंडिया में भी सिनेरियो आपको जरूर पता होना चाहिए कि various anti trust probe is going against Google in India. Google भी इसी प्रकार के काम भारत में कर रहा है। Of late Competition Commission of India has raised its issue with Google commercial flight search option. तो गूगल अपने commercial flight options dominant position in search market place, अपनी सर्चिंग के मामले में आपको पता होगा हम लोग कुछ भी सर्च करते हैं तो वही चीज रिफ्लेक्ट होती है और वो अब्यूज करता है डोमिनेंट पोजीशन। और यहीं पर एंड्रॉइड फोन पूरा गूगल का है, स्मार्ट टेलीविजन मार्केट, तो चूंकि एंड्रॉइड बेस्ड आजकल टेलीविजन भी आ रहे हैं, तो अपने आप में क्या हो रहा है, जो प्रोडक्ट ऑन डिमांड, आपने कोई भी प्रोडक्ट सर्च किया, प्रोडक्ट ऑन डिमांड आपको एडवर्टाइजमेंट दिखने लग जाएंगी।
राइट। और ये क्या है अपने आप में, अपने मार्केट को इतना बड़ा कर लेना कि हर चीज आप ही दिखा रहे हैं और वो मजबूरी है कि यूजर को वो देखना पड़ेगा। तो भारत में जो competition council of India, competition commission of India, sorry, so competition commission of India जो है यहां पर इनको रेगुलेट करने का काम करता है इस प्रकार के लॉ सूट में। The big techies companies are likely to come under the more scrutiny from the regulator. तो सी सी आई यहां पर क्या है, तो यहां पर देखिए Indian competition policy have implemented via Competition Act two thousand two which establish establishes a Competition Commission of India to prevent anti-competitive practices, promote such competition, protect the interest of consumer and ensure freedom of trade. तो freedom of trade को ensure करना बहुत important point है ये साथ भी। Interest of consumer, इसका ध्यान रखना कि कोई चीज consumer के interest में है या नहीं है। अब <clears throat> आजकल क्या हो रहा है, गूगल प्रीमियम आप लोग सभी देख रहे होंगे, गूगल प्रीमियम, और गूगल प्रीमियम में क्या है कि यदि आप उसको लेंगे तो आपको एडवर्टाइजमेंट वगैरह नहीं दिखेगी, वरना आजकल दो दो तीन तीन एडवर्टाइजमेंट आ रही। तो ये क्या है, now it became our we compel to watch these advertisements, है ना। तो ये आपको समझना होगा कि ये अपने आप में कंपटीशन को कम करने का और इतना लार्ज स्केल पे चले जाते हैं। और इसी के लिए अमेरिका में क्या चल रहा है, जो बाइडेन के प्रशासन में जो लीना खान है, she is Lina Khan, thirty two year old and chair of the Federal Trade Commission incumbent. तो अभी अभी ये बनी है, राइट, जून पंद्रह दो हज़ार इक्कीस में। तो लीना खान जो है नाइनटीन एटी नाइन बॉर्न है, फेडरल ट्रेड कमीशन की चेयरपर्सन बन गई है ये। ये लॉ इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम कर दिखाया और anti trust and competition law in United States जो कि फोर बिग टेकीज कंपनी के लिए चल रहे हैं, और प्रेसिडेंट ने इन्हें अपॉइंट किया है जो बाइडन ने in March two thousand twenty one and had serve since June पंद्रह से ये सर्व कर रहे हैं। इनको अपॉइंट कर लिया था और सर्व सर्व कब से कर रही हैं ये, जून पंद्रह से लगातार सर्व कर रही हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है, इसीलिए मैंने आपके साथ कवर की। मैं रेगुलर बेसिस पर इस प्रकार की स्टोरी जरूर कवर करूंगा क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंटी ट्रस्ट ट्रायल लॉ ये आपके जरूर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, राइट। एम सी क्यूज करेंगे हम लोग, बिल्कुल करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शन को और भी देख लिया जाए, ठीक है। चलिए, तो यहां पर हम लोग आ गए हैं doctor, let me change the slide, I think आपको दिख रहा है, यस। तो देखिए, doctor to population ratio World Health Organization ने कितना बताया, ये आपको नंबर्स स्टैटिस्टिक्स के रूप में जरूर याद रखना। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बोला है कि प्रति एक हजार व्यक्ति पर एक डॉक्टर होना चाहिए।
और इंडिया में क्या पोजीशन है? प्रति चौदह सौ छप्पन व्यक्ति fourteen hundred fifty six doctor is one. तो अपने आप में ये भयावह है, है ना। भारत में हेल्थ इंडिकेटर्स को डिक्टेट कर रहा है। India is on the path of achieving World Health Organization recommended ratio by twenty twenty four. तो हम ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स का अपॉइंटमेंट करके दो हज़ार चौबीस तक उम्मीद है कि हम ये सब कवर कर लेंगे। Number of the beds from eleven lakh to twenty two lakhs. इस पेंडेमिक के दौरान अभी बेड की संख्या बहुत अच्छी खासी बढ़ गई है, तो ये बहुत अच्छी बात है। भारत में इसके लिए आयुष्मान भारत योजना, जन आरोग्य योजना जैसे प्रोग्राम्स को फोकस किया जा रहा है हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए लोगों को, ठीक है। हमने रिसेंटली आपको याद आ रहा होगा ग्रीस का जो ईविया आइलैंड है, नॉर्दर्न टिप जो है उसकी, वहां पर लगातार वाइल्ड फायर मतलब आगजनी होती जा रही है। नेचुरल कॉज है ये, नेचुरल कॉल है अपने आप में। This is the we can say ये जो सीवियर क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसका एक हिस्सा है। तो वाइल्ड फायर जो है या बुश फायर ऑस्ट्रेलिया में आपको याद आ रही होगी, और पूरे पृथ्वी का कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। कोआलाज और कंगारूज आपने देखा होगा किस प्रकार के दे वर बर्न्ट, किस प्रकार से वो पूरी तरह से जल गए थे। तो फॉरेस्ट ग्रासलैंड में ये आग लग जाती है और इसके कारण क्या है, नॉर्मली क्या होता है, ड्राई सीजन, हॉट सीजन, और वहां पर ऐसा एनवायरनमेंट है मेडिटेरेनियन सी में कि अभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, क्योंकि आपको पता होगा अभी जो समय चल रहा है दोस्तों, आपको पता है ये है एक्चुअल में अगस्त, अगस्त चल रहा है। अगस्त में भारत में होती है रेनफॉल मानसून के कारण, जुलाई अगस्त सितंबर में भारत में रेनफॉल होती है। लेकिन यहां पर मेडिटेरेनियन के आसपास के जो देश है, मेडिटे भूमध्य सागर वाले रीजन में, यहां विंटर में रेनफॉल होती है। इसीलिए अभी बहुत भयंकर गर्मी पड़ रही है और वहां पर वाइल्ड फायर्स लगातार बनती चली जा रही है। Is it clear? Dry leaves, shrubs, grass, dead woods, easily combustible and easily ignite, तो वो आसानी से जल रहे हैं ड्राइड होने के कारण। Ignition can either happen naturally, ignition या तो प्राकृतिक रूप से भी हो सकता है या फिर आकाश की स्ट्राइकनिंग या ट्रिगरिंग एक्सीडेंट और इंटेंशनली यदि आग लगा दी जाए तो। ये डायग्राम क्या है मैं भी आपको समझाने वाला हूं, क्योंकि इसका एक पॉइंट आने दीजिए। Such fire typically come to end when there is no more vegetation. इस प्रकार की आग तब खत्म होती है जब कोई वेजिटेशन बचती ही नहीं है, तब ये जाके खत्म होती है। To burn because of rain, तो फाइनली क्या है, ये रेन या फिर बरसात के कारण ये खत्म हो पाती है। तो इंपैक्ट क्या है, as fire burn through Vegetation, forest, smoke, carbon are released into atmosphere. तो कार्बन क्या है, एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाता है। But the fire also release nutrient. देखिए आपने एक बात जरूर सुनी होगी, आपने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप पैटर्न सुना होगा, स्लैश एंड बर्न, सुना है जरूर। स्लैश एंड बर्न का मतलब क्या है कि जैसे ही पुराने आदिम समय से लोग, और स्पेशली आज भी नॉर्थ ईस्ट में ये सब चलता है कि जहां पर हमने खेती कर ली उसके बाद उस सभी एरिया को जला दिया जाता है, तो उससे क्या होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट हेल्दी न्यूट्रिशन सॉइल को मिल जाता है और वो इकोलॉजिकल सक्सेशन के लिए मदद करता है। अब इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या है आपको मैं डिटेल में बात करने वाला हूं, एनवायरमेंट इकोलॉजी से संबंधित है ये। So plant germination, soil enhancement, उसकी ह्यूमिडिटी वगैरह को बढ़ाने में मदद करता है। तो इस प्रकार से वाइल्ड लाइफ का फायदा है, लेकिन लार्ज स्केल पर यदि वो लैंड ही डेजर्टेड हो जाए, राइट, सभी जर्मिनेशन सीड्स वगैरह ही खत्म हो जाए, तो अपने आप में ये आप समझ सकते हैं कि कितने सारे स्पीशीज यहाँ मारे जाएंगे। The size of the wild fire depends on amount of vegetation, की वेजिटेशन क्या है, strength and direction of wind इस पर भी निर्भर करता है, ठीक है। Some other factor influence wild fire are weather events such as frequent heat waves, कई बार फ्रिक्वेंट हीट वेव है, एक्सट्रीम रेनफॉल भी इसका एक कारण है, अभी बताऊंगा क्यों है ये, और राइजिंग सी लेवल, समुद्र का जल स्तर बढ़ता जा रहा है, उससे भी इस प्रकार के जो है इवेंट्स होते हैं। What is ecological succession? आपको पता होगा जब ये पृथ्वी पर एक लिक्विड गोला था, बाद में सॉलिड हुआ, रॉक्स बने, तो पहले बेयर रॉक थे, फिर क्या हुआ, टेम्परेचर, हीट, टेम्परेचर डिफरेंस और उसके कारण मेटामॉर्फिक रॉक्स, बहुत सारे की चट्टानें बनी। पहली बार लाइकेन आया, लाइकेन के बाद स्मॉल एनुअल प्लांट लाइकेन आए, ग्रासेस आना स्टार्ट हुआ। तो ये थी प्राइमरी सक्सेशन की पहली बार पृथ्वी पर ये जो फ्लोरा है उत्पन्न होना शुरू होती है। फिर इंटरमीडिएट में क्या होता है, grass, shrub, shade intolerant tree such as pine, pine का मतलब जो लताएं वगैरह, बेल वगैरह आई। फाइनली एक सघन बायोडाइवर्सिटी क्लाइमैक्स, सबसे शिखर वाली। तो ये तीनों स्टेजेस आपको पता होनी चाहिए इकोलॉजिकल सक्सेशन में। प्राइमरी स्पीसीज क्या है जो शुरुआत हुई जिनसे, इंटरमीडिएट मध्यवर्ती और क्लाइमैक्स कम्युनिटी। अब कई बार क्या होता है, ये स्पीशीज बहुत ज्यादा घनी हो जाती है, तो जब ये बर्नआउट हो जाता है वाइल्ड फायर के कारण, तो नई स्पीसीज को बनने को मौका मिलता है, और यही इकोलॉजिकल सक्सेशन है कि लगातार अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधों का सक्सेशन होता रहे। जैसे अभी द्विपत्र बीजी, एक पत्र बीजी, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म लेवल के प्लांट्स आ चुके हैं। एक समय था जब केवल फर्न हुआ करते थे, है ना। Do you know what is fern? Fern क्या होते हैं, ठीक है। तो ये परिवर्तन आता जा रहा है लगातार। <clears throat> कई बार क्या होता है, ये तो मैंने बात कर ली वाइल्ड फायर और ईविया नाम के लैंड पर ये हुआ। जॉम्बी फायर क्या होता है, देखिए क्या होता है, कई बार प्रीवियसली ग्रोइंग सीजन में जो आग लगी है, आपको मैं एक बेहतरीन उदाहरण देता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। आप में से कितने लोगों ने कंडों को जलते हुए देखा है? कंडों का मतलब होता है जो काऊ डंग होता है, उनको जलते हुए देखा है आपने? उनसे जो अंगारे बन जाते हैं, मान लीजिए अंगारे बन गए, राइट। अब इस पे मैंने क्या कर दिया दोस्तों, राख लगा दिया। राख जो होती है ना, फ्लैश जो है ना, राख जो होती है, राख का मतलब होता है जो आ, जो एशेज, ऐश है, ऐश, ठीक है, ऐश जो है, एशेज, तो राख इसके ऊपर हमने लगा दिया, ठीक है, ये लगा दिया। ये अंगारे आने वाले कई कई दिन और कई कई महीनों तक धधकते रहेंगे यदि इनके ऊपर राख है, ऐश है तो। इसी प्रकार से क्या होता है, पहले जो कोई फायर लगी होती है आग, that can smoulder under the ground, जो कि धरती के अंदर अभी भी है, which made up carbon rich peat, तो ये क्या कर लेती है, कार्बन रिच पीट बना देती है। और व्हेन जब भी वेदर, जब भी मौसम गर्म होता है तो ये आग फिर से रीइग्नाइट हो जाती है। समझ में आई बात आपको? पुनः आग का बन जाना, क्योंकि पहले भी आग लगी थी। ये होती है ज़ॉम्बी फायर। ज़ॉम्बी का मतलब आपको पता होगा, जो मेल घोस्ट होते हैं, मेल मेल घोस्ट को क्या बोलते हैं, ज़ॉम्बी। तो ये रीइग्नाइट हो जाती है। Is it clear? तो कुछ इस प्रकार से ये सारा खेल होता है, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से ज़ॉम्बी फायर्स आपको ये जरूर पता होना चाहिए। आर्कटिक ठंडे रीजन में, परमाफ्रॉस्ट रीजन में भी ऐसा हो जाता है कई बार, मॉस, ग्रासेस, लाइकेंस, वहां पर बर्फ के समय में भी इस प्रकार की कई बार आग देखने को मिल जाती है। देख लीजिए, nearly all this year this year the fire inside the Arctic circle. तो आर्कटिक सर्कल देखिए कितना ठंडा है, वहां पर भी कंटिन्यूस परमाफ्रॉस्ट है, with half of the burning on accident carbon rich peat soil. तो यहां पर carbon rich peat soil, peat क्या होते हैं ये भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आर्कटिक फायर रीजन वहां पर भी क्या है, देखिए परमाफ्रॉस्ट जो रीजन है ना, जहां वाटर है, उसमें ये क्षमता होती है कि ज्यादा वो कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर लेता है, अल्टीमेटली ये बर्निंग में मदद करेगी। और इसीलिए क्या होता है, आर्कटिक रीजन में भी आजकल क्या है, परमाफ्रॉस्ट रीजन में भी फायर देखने को मिल रहा है। तो बात करेंगे पीटलैंड की। पीटलैंड क्या है? पीटलैंड are the wetland, ये दलदली इलाके होते हैं, that are characterized by waterlogged organic soil made of dead and decaying plant, जहां पे मृत पेड़ पौधे होते हैं पानी में, ठीक है, ओवर मिलेनिया बहुत से होते हैं। They can be up to sixty feet eighteen metres तक हो सकते हैं thick and being partially submerged in oxygen depleted.
डिप्लीशन का मतलब क्या होता है? कमी होना, ऑक्सीजन की कमी वाले, तो वो जो है ये पूरे जो वेटलैंड होते हैं, पीटलैंड, इस प्रकार के पीटलैंड का बेस्ट एग्जाम्पल आपको अफ्रीका में मिलेगा, अफ्रीका में। और यहां पर क्या है, कार्बन की मात्रा बहुत ज्यादा है, तो ये बर्न होना शुरू कर सकते हैं। Peatland are very important for ecology. अगला सेक्शन है, तो आपको क्या क्या कवर हो गया है, वाइल्ड फायर्स क्या होते हैं, ज़ॉम्बी फायर्स क्या होते हैं, और अभी जो आर्कटिक फायर है वो क्या है। ये तीनों पॉइंट आपको एक बेसिक समरी के तौर पे कवर हो गए। चलिए अब बात कर रहे हैं डेफिनेशन ऑफ माइनॉरिटी। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने नोटिफाई की है minority communities at national level under National Commission for Minorities Act nineteen ninety two. इसके तहत सेंट्रल गवर्नमेंट जो है नोटिफाई करती है माइनॉरिटी कम्युनिटी को। कुल कितनी माइनॉरिटी कम्युनिटी है भारत में? Six minority communities. कौन कौन सी है भाई? क्रिश्चियन, सिख, मुस्लिम, बुद्धिस्ट, पारसी और recently added were Jain. Government ने इनेक्ट किया है N M C Act nineteen ninety two to constitute National Commission for Minority, और यहां पर इस प्रकार से एक नेशनल कमीशन बनाया है इनके लिए। The term minority ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड नहीं है, फिर भी जब हम लोग माइनॉरिटी की बात करते हैं तो एक्चुअल में ये टर्म रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी की बात कर रही होती है, जिसमें रिलीजियस माइनॉरिटी के these six religion, ठीक है, Christian, Sikh, Muslim, Buddhist and, तो सेक्शन टू में ये याद रखना कहां पर नोटिफाइड है माइनॉरिटीज, सेक्शन टू में एन सी एम के, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी में। माइनॉरिटी के अभी आ, मंत्री कौन चल रहे हैं भाई, बताया था मैंने आपको, जो मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है, वो चल रहे हैं बहुत समय, लंबे समय से। Notification of any community specific to state and minority communities within the state come under the purview of state concern. तो जो स्टेट की माइनॉरिटी है वो स्टेट के कंसर्न में आएगी। यहाँ पर आपको ये पता होगा कि आर्टिकल पच्चीस सभी लोगों को स्वतंत्रता प्रदान करता है कि वो अपने कॉन्शियंस, अपने चेतन से, right to freely profess, practice and propagate religion, किसी भी धर्म को प्रोफेस कर सकते हैं, उनको पूरी छूट है, किसी भी व्यक्ति को कोई भी धर्म फॉलो कर सकता है। फोर्सफुली हाँ जरूर नहीं मनवाया जा सकता। छब्बीस right to every religion और any section to establish and maintain institution for religious and charitable purpose, manage its own religious affair, वो लोग अपने अफेयर्स को, रिलीजियस अफेयर को मेंटेन करें, मैनेज करें, कोई दिक्कत नहीं है। तो बहुत ही अच्छी फ्रीडम भारत में दी हुई है, रिलीजियस फ्रीडम भी है भारत में। अट्ठाईस जो है आर्टिकल वो कहता है people's freedom to attain religious instruction and religious worship in educational institution, जैसे मदरसास चल रहे हैं, तो यहाँ पर भी आप जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में है ना, पूजा अर्चना भी हो सकती है, वर्शिप भी है।
लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी क्या होती है? लिंग्विस्टिक में जो भाषाई आधार पर हैं और इसीलिए डिस्टिंक्ट जो लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट है कहीं फिक्स जगह स्थान की, तो उन्हें भी माइनॉरिटी का दर्जा दिया गया, ठीक है। Language of the minority group need to be one of the twenty two language mention in the eighth schedule. तो वो लैंग्वेज किस में बिलोंग करनी चाहिए कि लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी दी जाए? ट्वेंटी टू जो भाषाएं उनमें से कोई एक होनी चाहिए, राइट। तो आप मुझे लिस्ट बता दीजिए all the twenty two language कब कब अमेंडमेंट करके कब कब लैंग्वेजेस ऐड की गई और ये शेड्यूल किस शेड्यूल में मेंशन्ड है, ये आपको बताना है मुझे, जो ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस है, राइट। तो यहां पर ऑलरेडी गिवन है, देख लीजिए eight schedule, I thought not given here, eight schedule, ठीक है। आपको बताना है कब कब किस किस में संशोधन हुआ, ये सब भी आपको बताना है। At the state level mean any group of people whose mother tongue are different from the principal language or state. तो linguistic minority are identified by the respective state. Respective state को में हो सकता है linguistic minority हो, ठीक है, तो उन्हें ये प्रोवाइड किया जाता है ताकत की भाई उनको एक अलग पहचान है। तो यहां पर देखिए स्टेट लेवल पर mean any group of people whose mother tongue are different from principal language, कि जिनकी मातृभाषा ओरिजिनल मेन लैंग्वेज जैसे हिंदी से अलग हो, तो उस ग्रुप को जो है आ, मतलब आ, ऐसा नहीं होगा कि उनको कोई इम्पार्शलिटी की जाएगी। वैसे डिस्ट्रिक्ट और तालुका लेवल पर भी इस प्रकार का नियम है, ठीक है। तो linguistic minority are identified by the respective state and U Ts. और यहां पर article three fifty B inserted seventh constitutional amendment act nineteen fifty six to provide special officer. यहां पर एक स्पेशल ऑफिसर प्रोवाइड किया जाएगा linguistic minorities appointed by the president of India. तो यहां पर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी के लिए डेडिकेटेड एक ऑफिसर होगा। Special officer would investigate all the matters relating to the safeguard and provided for the linguistic minority under the constitution. तो जो भी सेफगार्ड इनको प्रोवाइड किए गए हैं उनके अधिकारों की रक्षा करने का काम करेगा। तो कॉमन प्रोविजन क्या क्या है भाई? आर्टिकल थर्टी, आर्टिकल ट्वेंटी नाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Right of any section of the citizen residing in India with a distinct language, script, culture own to conserve it. तो वो अपनी भाषा, स्क्रिप्ट, लिपि इत्यादि को, सभ्यता को, है ना, उसे कंजर्व मतलब कि रक्षित कर सकते हैं।
It grants protection to both religious minority as well as linguistic minority. धार्मिक और भाषाई आधार पर जो माइनॉरिटी है उनको प्रोटेक्शन है, ये सब आर्टिकल उनतीस में दिया है। Also Supreme Court held that the scope of article include minority as well as majority as the word section of citizen is used. तो ये भी अपने आप में सेक्शन का मतलब एक वर्ग है, नागरिकों का एक वर्ग है ये, और उसको जो है इस प्रकार से इंक्लूड किया गया। आर्टिकल थर्टी क्या कहता है? All the minority shall have the right to establish and administer educational institution of their choice. तो वो एस्टेब्लिश बना सकते हैं, एडमिनिस्टर मतलब उसको कंट्रोल कर सकते हैं अपनी चॉइस के अनुसार से जो भी माइनॉरिटीज हैं। Protection under thirty is to confine only to minority, does not extended to any section of the citizen. तो ये केवल माइनॉरिटी को दिया गया, सबको नहीं दिया गया, ठीक है, एज अंडर the article, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको सभी याद रखने हैं। अब हम लोग आ रहे हैं आज के जो टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, we will discuss that. तो ये आपकी स्क्रीन पर आ गया है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन करना है। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आया है and that is what, article forty three B और part ninth B of the constitution were in news to. ये जो आर्टिकल फोर्टी थ्री बी है, पार्ट नाइन्थ बी है, ये क्यों चर्चा में था? यूनिफॉर्म सिविल कोड के कारण, U C C, direct benefit transfer का इस इस इन आर्टिकल्स में मेंशन है, लोकल बॉडी जनरल इलेक्शन के बारे में मेंशन है, या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में मेंशन है। बताइए क्या सही है आंसर? सो uh, बिल्कुल ठीक है, आपको याद रखना है कि अभी कोऑपरेटिव सोसाइटी को बनाने के लिए आर्टिकल नाइनटीन में भी अमेंडमेंट किया गया, उसमें भी सुधार किया गया, ठीक है, और नाइन्थ बी में और पंचायती राज में भी ऐड किया है, है ना। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट बेस के रूप में काम करती है। अभी चर्चा में क्यों था? अभी कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री बनाई गई और वो राज्यों के अधिकारों का हनन कर सकती है, और इसीलिए ये बहुत ज़्यादा अभी चर्चा में चल रही, क्योंकि सेंटर का कोऑपरेटिव सोसाइटी जिन जिन पर राज्यों का अधिकार है वो सेंटर के कंट्रोल में आ जाएगी। नॉर्मली सेंटर के कंट्रोल में दो या दो से अधिक राज्यों के अंदर जो कॉमन कोऑपरेटिव सोसाइटीज थी, सहकारी समितियां जो होती है, क्या होती है सहकारी समिति? लोग आपस में मिलजुल कर कोई एक समिति गठित कर लेते हैं और अपने ही क्षेत्रीय लोगों को पैसे वगैरह की मदद करते हैं और एक परसेंटेज ऑफ लोन वगैरह। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज वो भी हैं। Amul is also the best example of cooperative societies कि भाई बहुत सारे लोग जिसमें छत्तीस लाख फार्मर्स उनका दूध मिल्क जो है, है ना, उनके गाय भैंसों का जो मिल्क है वो वहां पर प्रोडक्शन हो रहा है और फाइनली क्या है, they all are earning. तो ये एक म्यूचुअल कंसेंसस के साथ में चलने वाला बिजनेस है। सहकारी समितियां, तो correct answer will be D. So D will be the correct answer. Next question is on your screen now. Ninety seventh constitutional amendment में कोऑपरेटिव सोसाइटीज को यहाँ पर आर्टिकल नाइनटीन वन सी में ये बोला गया था कि right to form cooperative societies, union etcetera. Forty three B भी इंसर्ट किया गया, एट पार्ट नाइन्थ बी ये सभी इंसर्ट किए गए। ठीक है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज अभी चर्चा में क्यों थी? क्योंकि अभी नया मंत्रालय बनाया गया। Next question is on your screen now. With reference to provision of Constitution of India, consider the following statement. First statement कह रहा है कि article three sixty eight of Constitution deal with constitutional amendment process. संवैधानिक संशोधन का जो प्रोसेस है उसको डील करता है थ्री सिक्सटी एट, और article two fifty two of the Constitution deals with the power of parliament to legislate two or more state by consent. यदि कोई ऐसा नियम कानून है, यदि दो राज्य उसमें सहमति दिखाते हैं तो वो एक कॉमन लॉ के तौर पे काम करेगा। ये है आर्टिकल टू फिफ्टी टू। आपको पूछा गया इनमें से कौन सा सही नहीं पूछा गया है ना, बताइए क्या पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, क्या सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है या इनकरेक्ट है? So both the statement are absolutely correct. सभी को पता है तीन सौ अड़सठ ही संवैधानिक संशोधन के प्रोसेस में, और two fifty two is very important. दो राज्यों के बीच में यदि कंसेंट है, सहमति है, तो कॉन्स्टिट्यूशन, तो यहाँ पर constitutional deal with the power of parliament to legislate, तो यहाँ पर क्या है, पार्लियामेंट उस पर कोई एक कानून लेजिस्लेट बना सकती है ना कॉमनली। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, not correct पूछा है और इसमें कौन सा गलत है, दोनों ही गलत नहीं है, इसीलिए neither one neither two will be the answer. तो कई बार आपको ये यहाँ पर स्टार मार्क कर लीजिए, क्वेश्चन क्या पूछा गया है। Is it clear? तो ये दोनों पॉइंट्स यहाँ पर एब्सोल्युटली क्लियर हैं आपको। चलिए, अभी हाल ही में जो भीमा कोरेगांव केस वायलेंस जो था, highlighted the issue of under trial. The Bombay High Court had said that speedy trial is a fundamental right. Bombay High Court ने क्या कहा है, स्पीडी ट्रायल जो है तुरंत त्वरित फंड कार्रवाई की जाए, ट्रायल किया जाए, ये एक आधारभूत अधिकार है। Following the Constitution of India correctly appropriate imply above the statement. तो इनमें से कौन सा कौन सा जो है स्टेटमेंट सही है regarding this? A B C D. Pause कीजिए, बहुत ही ध्यान से प्रश्न को एक बार फिर से पढ़ लीजिए ताकि आपको किसी प्रकार की कोई गलती ना हो। तो करेक्ट आंसर आपको यहां पे बताना है, which statement is correct here. क्या ये एक सिंपल क्वेश्चन है या टफ क्वेश्चन है, बताइए। Is it a simple question और टफ क्वेश्चन? देखिए आर्टिकल नाइनटीन में तो आपको पता है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है and directive principle of state policy part four, हाँ बिल्कुल D P S P part fourth में है। देखिए यदि स्पीडी ट्रायल नहीं मिल रहा है तो एक्चुअल में व्यक्ति को बहुत लंबे समय तक जेल में रहना होगा। फंडामेंटल, जैसा भी आपने जो स्टैनले के बारे में केस देखा होगा कि वो जेल में ही उनकी मृत्यु हो गई, तो अभी तक उनके ऊपर कोई ट्रायल ही नहीं चला और बताइए उनकी मृत्यु हो गई, तो अपने आप में ये केस अपने आप में बहुत ही कंट्रोवर्शियल बन गया। तो आर्टिकल इक्कीस ही वो आर्टिकल है जो राइट टू पर्सनल लिबर्टी, मतलब प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, फ्रीडम गारंटी करता है पार्ट थर्ड में। बिल्कुल ये ही सबसे इंपॉर्टेंट है कि लंबे समय तक वो जेल में ही ना रहे। आर्टिकल तेईस से तो कोई मतलब ही नहीं है, आप सोचिए तेईस तो राइट टू एक्सप्लॉइटेशन वगैरह, चौबीस भी नहीं, ठीक है। So the correct answer will be B here. I think ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए B is the correct answer. तो right to speedy trial is to inculcate justice in society, है ना। जितना जल्दी ट्रायल होगा, जितना जल्दी फैसला आएगा, ये बहुत अच्छी बात है। फैसला जल्दी आना बहुत जरूरी है। It is first mention in the landmark book of English law Magna Carta में भी ये बताया था। मैग्ना कार्टा बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, आपको याद आ रहा होगा इंग्लैंड में, ठीक है। In India it is covered under article twenty one. Bharat में ये आर्टिकल इक्कीस में कवर्ड है कि भाई no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to the procedure laid by law. यदि कोई ऐसे लॉज बनाए हुए हैं उसके अलावा, उसके अतिरिक्त जो है उनकी पर्सनल लिबर्टी को किसी प्रकार का हनन नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपको याद आ रहा होगा, हमने डिस्कस किया था New Shepard. Can you recall that New Shepard? The New Shepard is a reusable suborbital rocket. क्या ये सही है statement? The rocket system is built by Amazon, बताइए। और यहां पर क्या बोला गया है, which statements is are correct here?
क्या सही है बताइए? Is it a simple question again? Yes, it is simple question, क्योंकि हमने रिचर्ड ब्रैंसन की बात की थी, वर्जिन गैलेक्टिक की बात की थी, अमेजन की ब्लू ओरिजिन कंपनी की बात की थी, याद आ रहा है आपको ब्लू ओरिजिन? तो यहां पर देखिए न्यू शेफर्ड, ये वो व्यक्ति थे जो अमेरिका यू एस ए के पहले व्यक्ति जो स्पेस में गए वो थे शेफर्ड, ठीक है, और इन्हीं के नाम पर रखा गया। तो रीयूजेबल सब ऑर्बिटल रॉकेट है और रॉकेट बिल्ड बाय अमेजॉन, तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। C is absolutely correct here. Is it clear? चलिए, तो यहां पर देखिए build by Blue Origin, space में सक्सेसफुली टूरिस्ट को ये लोग लेकर गए, आपको याद आ रहा होगा जेफ बेजोस भी गए थे। New Shepard has named after astronaut Alan Shepard, जो कि फर्स्ट अमेरिकन थे जो स्पेस में गए। सौ किलोमीटर कारमैन लाइन, याद आ रहा है कारमैन लाइन को क्रॉस किया, मैंने आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया था, वो आपको डायग्राम भी याद आ रहा होगा। सिस्टम is fully reusable, बार बार इसे रीयूज किया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न आ रहा है, National Security Act is a preventive detention law. Preventive detention law का मतलब आप समझते हैं ना, ऐसे एन एस ए क्या एक प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है, मतलब देश में कोई खतरा होने वाला है तो किसी व्यक्ति को नजरबंद कर लिया जाए, कैद कर लिया जाए, ऐसा कुछ है क्या? Article twenty of the Constitution of India allows the preventive detention and restriction on personal liberty for reason of state security and public order. Public order या फिर स्टेट की सिक्योरिटी के लिए आर्टिकल ट्वेंटी जो है प्रिवेंटिव डिटेंशन का प्रोविजन वहां पर दिया गया। बताइए which statement is are correct here, बताइए। यस, यहां पर एक और बात और आपको याद रखनी है, the question had asked correct. तो देखिए पहला पॉइंट तो बिल्कुल सही है, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट बिल्कुल यहां पर प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट लॉ है के तौर पे काम करता है, लेकिन ये आर्टिकल ट्वेंटी नहीं आर्टिकल ट्वेंटी टू है जहां पर प्रिवेंटिव डिटेंशन की बात की है। यदि कहीं पर पब्लिक ऑर्डर सिक्योरिटी की बात आ रही है तो हम लोग प्रिवेंटिव डिटेंशन के रूप में जो है लोगों के ऊपर कंट्रोल कर सकते हैं और उनको प्रिवेंटिव डिटेंशन के रूप में जेल में कैद कर सकते हैं। तो ये ट्वेंटी नहीं है, second statement is incorrect, so A is the correct answer here. Is it clear? तो National Security Act preventive detention law है, And preventive detention involves detained or containment of a person in order to keep him her committing future crime, कि भविष्य में वो कोई क्राइम ना करे, and or for from escaping future persecution prosecution sorry कि उनका प्रोसिक्यूशन ट्रायल ना हो। आर्टिकल बाईस थ्री जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो अलाउ करता है preventive detention, article twenty two three B. Article twenty two four क्या स्टेट करता है? No law providing for preventive detention shall be authorized or detention of person for a longer period of more than three month. तीन महीने से ज्यादा समय तक किसी को भी प्रिवेंटिव डिटेंशन में नहीं रखा जा सकता, अनलेस यदि जो advisory board report sufficient cause of extended detention, कि यदि जो एडवाइजरी बोर्ड बनाई गई है उसकी रिपोर्ट में यदि ना कहा गया हो कि इसको और आगे रखा जाना चाहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, याद रखना, लेकिन उसको अभी तक लागू नहीं किया गया। देखिए फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट था नाइनटीन सेवेंटी एट का, जनता गवर्नमेंट के कार्यकाल में आया था, has reduced the period of detention without obtaining opinion of advisory। तो यहां पर यह बोला गया कि कम भी किया जा सकता है पीरियड ऑफ डिटेंशन को without obtaining advisory board from there are from three to two month. However तीन से दो भी किया जा सकता है, लेकिन आज भी इसको जो है ना फोर्स में नहीं लाया गया है ओरिजिनल पीरियड, और आज भी ऐसा चलता नहीं है, तीन मंथ ही आज भी कंटिन्यू है। भले ये संविधान संशोधन किया हो, यदि इस पर कोई रिट पिटीशन वगैरह लगेगा तो सुप्रीम कोर्ट जरूर उसी प्रकार से कार्रवाई करेगा, जैसे अभी हम लोग रिसेंट में देख रहे थे कि मजबूरन फिर सरकार को one twenty seventh constitutional bill amendment bill लाना पड़ा। अगला प्रश्न है आपका, जो dairy investment accelerator under its investment facilitation cell, मतलब जो डेयरी निवेश के प्रकोष्ठ के रूप में डेयरी निवेश त्वरक की स्थापना की गई है, वो किसके तहत की गई है? NITI Aayog, Indian Council of Agriculture Research के द्वारा, या फिर डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग, और नन ऑफ the above. बताइए क्या सही है? तो बिल्कुल डायरेक्ट प्रश्न है भाई, डेयरी से रिलेट कर रहा है तो the correct answer will be animal husbandry and dairying. Is it clear? ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि किसानों की आय को दो गुना करने के लिए सरकार जो है डेयरी प्रोडक्ट, एनिमल्स इत्यादि को है ना, लाइव स्टॉक के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है। So setup by the Department of Animal Husbandry and Dairying, Government of India under its investment facilitation cell. इससे क्या होगा? डेडिकेटेड फोकस होगा promoting and facilitating investment in the Indian dairy sector.
It will generate awareness about investment of animal husbandry and infrastructure development fund. तो animal husbandry infrastructure development fund, इसके लिए इन्वेस्टर्स मिल सकेंगे, तो स्कोप जो होगा ना, यहाँ पर निवेश का स्कोप बड़ा होगा, तो प्रोडक्टिविटी मल्टीपल लेयर में चली जाती है, आपको पता ही है, क्योंकि जहां पर निवेश ज्यादा होगा, टेक्नोलॉजी ज्यादा काम करेगी, तो हम लोग ऑप्टिमली रिसोर्सेज जो लाइव स्टॉक है उनको यूज करना, रियरिंग करना स्टार्ट कर देंगे। Is it clear? चलिए, which of the following pair is are correctly matched? यहां पर पूछा है पकड़ी हिल्स क्या ये गुजरात में लोकेटेड है? अंबुकुथिमाला क्या ये तमिलनाडु में लोकेटेड है? और माउंट सारामती क्या ये नागालैंड में लोकेटेड है? बताइए, क्या आपने इनके बारे में सुना है और ये अभी हाल ही में क्यों चर्चा में थी? What is the reason behind it, why these are in news? ये चर्चा में क्यों थी बताइए। सो, यहां पर देखिए पकीड़ी हिल्स जो हैं ये ओडिशा में आती हैं और इनको पिकॉक हिल्स भी कहते हैं, बहुत बड़ी संख्या में मोर हैं यहां, ठीक है। पिकिड़ी हिल्स जरूर याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी Current अफेयर में चल रहा था। पिकिड़ी हिल्स कहां है? ओडिशा, याद रखेंगे जरूर। माउंट सारामती ये बिल्कुल नागालैंड में ही है, माउंट सारामती जो म्यांमार के बॉर्डर से टच्ड है। और अंबुकुथी माला जो है it is in Kerala, right. तो let me clear you, yes, केवल और केवल second point is correct here. और देख लीजिए Ambukuthi Mala mountain inside the Wayanad district, वही डिस्ट्रिक्ट जहां से वायनाड से कौन खड़े हुए थे एम पी के रूप में और जीते भी हैं राहुल गांधी, ठीक है, वायनाड से। और वो जो रायबरेली है, राइट, वहां से हारे, सॉरी सॉरी माफी चाहता हूँ, रायबरेली बरेली नहीं, वहां से तो आ, सोनिया गांधी खड़ी होती हैं। अमेठी से, अमेठी से वो हार गए थे। कौन जीती है भाई अमेठी से बताइए, है ना, she is कपड़ा मंत्री, राइट, स्मृति ईरानी। तो Kerala, right, Wayanad district Kerala, ठीक है। Mount Saramati mountain straddling the border, तो बॉर्डर पर है नागालैंड और म्यांमार के। और पिकॉक पॉपुलेशन बहुत तेजी से बूम की है पिकिड़ी हिल्स में, याद रखना ओडिशा में है बहुत तेजी से पिकॉक। तो पिकॉक के लिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है, आपको बताना है कि क्या स्टेटमेंट करेक्ट है। इंडियन पिकॉक जिसे पावो क्रिस्टेस्टस कहते हैं, क्या ये भारत का नेशनल बर्ड है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया ये तो। It is listed as least concern by International Union for Conservation of Nature. ये लीस्ट कंसर्न है, क्या आप सही स्टेटमेंट बताइए।
Very simple question. So both the statement are absolutely correct, दोनों ही सही हैं। C is the correct answer here, right? C is the correct answer here. So Indian peacock Pavo cristatus is a colourful swan sized bird with a fan shaped crest feather. Rainfall में तो आपने देखा ही है beauty. Male of the species are more colourful than female, है ना। और bronze green tailed around the two hundred elongated feathers, feathers का मतलब पंख। National bird of India listed least concern, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में हर जगह ये पाए जाते हैं, राजस्थान भारत में, राजस्थान में, सभी जगह। अगला प्रश्न है, Dal is a lake in Srinagar, क्या ये बात सही है? It is the source of Nubra river, क्या ये नुब्रा रिवर का सोर्स रिवर के रूप में है क्या? डल क्या श्रीनगर में डल लेक, बताइए, बहुत ही फेमस लेक है। तो देखिए बताइए क्या सही है? बिल्कुल डल लेक श्रीनगर में है, लेकिन ये नुब्रा नदी का सोर्स नहीं है। Only one statement is correct, right? Dal is a lake in Srinagar, summer capital of Jammu and Kashmir. Winter capital तो क्या है? जम्मू है, ठीक है। So there are two capital, वो उस समय की बात कर रहे हैं, ठीक है, जम्मू एंड उस समय की भी बात करें, आज भी जो यूटी है उसकी भी बात कर रहे हैं हम लोग। जे एंड के की विंटर कैपिटल जो है वो है जम्मू और समर कैपिटल है Srinagar. It is an urban lake, ये एक अर्बन लेक है which second largest union territory of Jammu and Kashmir, दूसरी सबसे लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी है। आपसे मेरा प्रश्न है कि लार्जेस्ट यूनियन टेरिटरी कौन सी, आपको जरूर बताना है, which one is the largest union territory of India, बताइए जल्दी बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये तो। Finally we came to very important question, Ramsar sites total कितनी हो गई है Current में भारत में? मैंने पूरी डिटेल में आपसे रामसर साइट डिस्कस की हुई है, रामसर साइट को बिल्कुल मत भूलिए, हमेशा एनवायरमेंट इकोलॉजी में क्वेश्चन आता है। क्या होकेरा वेटलैंड पंजाब में लोकेटेड है? क्या कजली लेक गुजरात में लोकेटेड है? और क्या कबरताल वेटलैंड राजस्थान में लोकेटेड है? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। और यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, आपसे पूछा है which one is not correct, इनमें से कौन सा सही नहीं है, बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये तो। क्या होकेरा वेटलैंड पंजाब में है? बताइए। नो, जम्मू एंड कश्मीर में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैच करिए हमेशा। क्या कजली वेटलैंड गुजरात में लोकेटेड है? Kajli is located in Punjab.
क्या कबरताल वेटलैंड राजस्थान में है? No, it is located in Bihar. ठीक है, तीनों ही स्टेटमेंट क्या है, मैच करने पर तीनों ही गलत आए। इसमें पूछा है not correctly match, तीनों ही गलत हैं। ठीक है, D will be the correct answer. Is it clear? So forty two हो गई है रामसर साइट। यस, वो जो कंफ्यूजन था मुझे आज भी वो बताना है, मैं तो भूल गया था वो बात, ये मैं आपको जरूर बता दूंगा। Hokera wetland Jammu and Kashmir, Kajli wetland Punjab, Kabartal wetland Bihar. सभी वेटलैंड को अपने स्टेट के साथ में जरूर मैच कीजिए, मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया कंटेंट। I think आपको क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका आंसर्स जरूर मेल कर दीजिए। और thank you so much, God bless you all. जय हिंद दोस्तों।